नमस्कार दोस्तों सुबं क्लास्टेंट में अब हम सुरू कर दिये चैप्टर वन जो काफी प्राब्लम खड़ा करता है तो हम चाहते हैं कि चैप्टर टू जो कि एक असान चैप्टर है जो कि आसानी समझ में आ जागा तो शुरुआती हम चाहते हैं कि थोड़ा से एजी चेप्टर से शुरू हो ताकि आपको समझने में चेप्टर वन जो है उसमें जो वास्तिविक्षंख्या है थोड़ा सा उसमें आपको प्राब्लम होती है तो हम चेप्टर टू से सुरू कर रहें तो इसमें बहुत जादा सवा जो चेप्टर सुरू करेंगे वह चेप्टर टू से बहुत बहुत के बारे में आप थोड़ा जानते हैं इंट्रोडक्शन फिर भी हम दे देते हैं कि बहुत क्या होता है बहुत को सबसे पहले हम पी एक से लिखते हैं जैसे कहने मतलब कि इसमें फोर एक्स क्यू प्लस एक पॉलनोमियल हुआ किस वेरियेबिल में एक्स वेरियेबिल में ठीक नहीं यहां पर एक्स लिखा है पी फार पॉलनोमियल एक्स ब्रिकेट में लिखा है इसका मतलब हुआ कि हमारा जो पॉलनोमियल है जो बहुपद है वो वेरियेबिल एक्स में है ठीक है तो एक पॉल एकस के पावर 2 है यह जो बहुपद है इस बहुपद का जो घात होगा त्री डिग्री होगा यानि कि इसमें जो पावर है मैक्समुम 3 है यहां पर पावर 2 भी है यहां पर पावर 1 भी है लेकिन जो मैक्समुम पावर होता है वहीं हमारा क्या होता है उस बहुपद का घात होत स्क्वार प्लस 90 प्लस 7 यह जो पॉलम्यल है अगर इस पॉलम्यल की डिगरी की बात करें घात की बात करें इसमें जो मैक्समुम पावर है वह आप देखें ती के पावर 2 है यहां पर टी के पावर 1 है यहां पर टी के पावर 0 है ठीक है इसकी डिगरी जो हो जाएगी इस पॉ और एक तरी घाथ ठीक है तो सबसे पहले राखिक बहुपद क्या होता है यहां पर डिफिनिशन लिख देते हैं इसमें जो पहला टाइप का है राखिक बहुपद लिनियर पॉलनुमियल घाथ इसमें डिफिनिशन बहुत असान है एक्जामपल से आपको कलियर हो जाए घाथ आपको बहुत सारे में जाएंगे इस तरह से लिख लिजिए यहां पर अंडरूट टू इन्टू टी प्लस यहां पर शेवन कर दिजिए यह भी डिग्री वन का है ठीक ना यह सारे रैखिक बहुपद हैं आप किसी भी वेरियेबल में ले सकते हैं यू मिले सकते हैं यहां पर अधि रखाल कि माले जिए फॉर और यू क्लस नइन कर दीजिए ठीक है यह भी हमारा शेवार एक र्रेखिक बहुपद हुआ है तो रेखिक बहुपत क्या है जिसका घात वन होता है घात कैसे डिसाइड होता है तो जो मैक्समुम पावर होता है यहां पे पावर वन है यहां पे यू के पावर वन है यह जो हाइस्ट पावर होता है वो हमारा होता है रेखिक वो पावर हमारा डिसाइड करता है उस बहुप बहुपत का दूसरा है हमारा दिवघात बहुपत इसमें डिफिनिशन क्या है कि घात 2 की बहुपत जीते भी होंगे दिवघात बहुपत कहलाएंगे एक्जामपल से आपको प्लियर हो जाएगा तो इस सारी सीजे आपको समझना बहुत जरूरी है पी अब ब्रिकेट में एक्स लिखने का मतलब है कि बहुपत जो है हमारा वेरेबिल एक्स में होगा तो देखिए कोई भी नमबर यहां पे 90 प्लस यहां पर मलेज़े कर देते हैं 70 स्क्वाइर यहां पर अंडरूर 2 ठीक न यह इधर द्वर लिखा रह सकता है यहां पर टी के पावर वन है यहां पर टी के पावर टू है इसमें जो मैक्समुम पावर है वो चाहे टर्म कहीं भी वी वो इूँए बीच में हैं इसकी डिग्री क्या है डिग्री हमारी क्या है डू है MAX power है तो 2 घात जितने बहुपद है हों क्या क्या रखते हैं डिवगात जैसा कि नाम सही Real Long मतल्ब घात मतलब एक तरह से कह सकते हैं power त्रीगात कstore होता है त्रिखात बहुपद त्रिखात बहुपद जो होता है उसमें तीन डिग्री यानि कि 40 की एक अगर हम बहुपद लें वेरियबिल्टी में तो 40 की प्लस 90 इसक्वार प्लस 70 प्लस अंडरूट 3 यह हमारा तीखात वाला बहुत अशान है यह बहुत ज्यादा कठी नहीं आप पह यहां पर आपल चाहिए यह मालोज़े 8 zero Better the power उल्य क्लिर यह हमारा इक बहुपद नहीं होगा क्योंकि जो पावर होना चाहिए वहमेशा एक इन कीज़र और यह यह वे यहां पर इन कीज़र नहीं यहां पर उब्रमे शांखया एक ऍक पना चाहिए यह जो है कि हाला कि नौ घात वाला बहुपद हो जाता है लेकिन यह यहां पर अंडरूट टू आ गया है तो हमेशा एक परफेक्ट इंटीजर यानि कि एक पुरान खोना चाहिए क्लिर है तो बहुपद यह बहुत इंट्रोडक्शन है क्लास 9 में भी आपको बताए गया है इसमें अब जो हमारे काम की चीज है कि किसी बहुपद का जो मान के से निकाले जाता है और zeros यानि कि शुन्य क्या होता है यह चीज हमारा अब से शुरू होगा जो कि आपको class 10 पर बढ़ना है इस पर एक विचार करते हैं कि polynomial है PX X2-3X-4 ठीक है इसमें हम कहते हैं कि अगर X2-2 पे इस बहुपत कमान बताइए यानि कि जहां-जहां X है वहां-वार 2 रख देते हैं यह हो जाएगा 2 के पावर 2 यहां पर 3 इन्टू 2-4 इसकी अगर value देखा जाए तो दो दूना के जहां-जहां X है वहां-वार 3 रखे जो मान निकल के आएगा यहां पर X2-3 पर जो बहुपत कमान है वह माइनस-1 है ठीक है इसी तरह से किसी भी X2-4 ले लिजिए तो यहां पर बहुपत कमान यहां पर 4 पर देखे क्या निकल के आता है यहां पर 16-16 यह 0 हो गया अब देखे एकस के जिस value पर एकस के जिस मान के लिए हमारा बहुपत कमान 0 हो जाता है जिसे X2-4 पर हमारा जो बहुपत कमान के आ गया 0 आ गया एकस के लिए बहुपत कमान था वो माइनस 6 था और एकस के लिए बहुपत कमान था माइनस 1 था ठीक है एकस का वहमान जिसके लिए बहुपत कमान 0 हो जाए यह इस दिवगात बहुपत के लिए क्या कहलाता है Xoru landed 4, सुन्यक कहलाता है 00 कहलाता है क्योंकि Xiscauz to 4 ही इस बहुपत को क्या कर देता है शुन्य कर देता है याँन eh Xsuite 4 रखने पे यहाँ पे 00 हो जाएगा बहुपत कमान यहाँ पे मैंने Note Point करके लिग दिया कि X का वहमान जिसके लिए बहुपद कमांद सुन्त ही हो जाए वह x कमांद ही क्या कहलाता है शुन्यक हो जाए यहां पर x स्कल्टू 4 1 सुन्त हो गा x स्कल्टू 2 और x स्कल्टू 3 शुन्त नहीं होगा तो यह सारी चीजें आपको समझ में आनी चाहिए अब हम दिस्क्रस करेंगे यहां पर एक स्कल्टू फूर क्या है एक सुन्य का एक जीरू है किसके लिए यह पॉल्णमेल जो हमारा समीकर नमबर एक दिया हुआ है ठीक है इसी तरह से हम और डिसकस करते हैं मायनस वण गया पर चरह वेलू देखे हैं is पॉल्णमेल कि यानि कि जहाँ पर एक से वहां क्या रख दीज़े दिजिए माइनस वण ठीक है यहां यह से वहां पर माइनस वण रखते थे हैं स्वन का इश्वार करते हैं जोस्तों अगर आप क्लास टेंथ में हैं अब जो है आप सतर्क हो जाईए क्योंकि अब जो है आपको शिवम क्लास पर प्रतिदीन mathematics का lecture मिलेगा और chapter 2 से हम सुरू किया है क्योंकि chapter 1 से बहुत ही हालत है तो बाकी चिप्रम क्या हो रहा है ऐसा नहीं है यहां पर एक स्कल्टू-1 पर अगर वैलू देखा जा तो यह कोई भी बहुपद दो घात का है तो उसके दो सुन्यक होंगे एक घात का है तो उसके एक सुन्यक होंगे और तीन घात का है तो उसके तीन सुन्यक होंगे यह चीज आप जान लेजिए यहां पर इचुकी दिवास हमिकर था तो इसके दो सुन्यक है एक एक स्कल्टू-4 और तो ये सा संभव नहीं है, क्योंकि ये परमे है, एक थेरी है, कि अगर दिवघात बहुपद है, उसके दो हमारे सुन्यक होंगे, त्रीघात बहुपद है, तो उसके तीन सुन्यक होंगे, चतुर्द घात का बहुपद है, तो उसके चार सुन्यक होंगे, उससे जादा नहीं ह अगर एक घाद का बहुपद है उसके एक सुन्यक होंगे देखें आपे लिख देते कि अगर एक घाद बहुपद है तो उसके एक सुन्यक होंगे ठीक है अगर दिव घाद बहुपद है तो उसके दो सुन्यक होंगे और त्रिगाद बहुपद है तो उसके क्या होंगे तीन सुन्यक होंगे यहीं हमारा निक्स टॉपिक होगा कि किसी बहुपद कोई बहुपद है दिगाद बहुपद है तो उसके सुन्यक कैसे ज्याद करेंगे ठीक है तो यह हमारा पूरा अभी हमारा जो एक टॉपिक है कि कि बहुपत की सुनिकों का ज्यामिती अर्थ क्या है यानि कि जुमेटिकल मीनिंग क्या है कि ग्राप से कैसे निकालेंगे कोई हमारा बहुपत दिया हुआ है तो बहुपत की सुनी को जामती अर्थ का क्या मतलब है कि जैसे हम एक रैखिक बहुपत दिया हुआ है सपोस्कर यह पी-एक्स इसकल टू फोर एक्स प्लस नाइन ठीक है अगर हम इसका पी-एक्स को हम अगर हम नान देते ते इसको बाद में हम दिया जाएगा य यह समझे कि पी आप ड्रॉ करें ग्राप कैसे ड्रॉ करते हैं एक सेक्सिस और य एक्सिस हम बना लेते हैं आप नो से ही पढ़ते हैं उस्तों करते क्या है कि हम एक डब्बा बनाते हैं एक डब्बा हम बना लेते हैं इसका ग्राफ ड्रॉ करना है ठीक है एक हम ग्राफ ड्रॉ करना है इस प है आप जब x axis पे होते हैं यह x axis है यह हमारा y एक फिश है जब x axis पे होते हैं तो y command 0 होता है y command 0 यहाँ पर रखे तो जो x command निकल के आएगा x command निकल के आएगा minus 9 by 4 clear है अब देखिए minus 9 by 4 को अगर मोटी मोटा समझे जा तो यह हो जाएगा minus 2.2 इस तरह से 2.25 करके रहेगा अगर यह point देखा जाए minus 2.25 यह जो है लगबग यहां पर कहीं आएगा clear है यह point है minus 9 by 4,0 ठीक है यह point यह दे दीजे clear हुआ अब क्या करना है कि इसमें अब y axis हम point ढूंड लेते हैं तो y axis पर point हमको पता है कि y axis पर जबाब होते हैं तो वहां पर y coordinate 0 होता है ठीक है x coordinate 0 होता है यहां पर x की value इसमें 0 करेंगे और यहां से y कमान किया जाएगा 9 यहां पर ऊपर कहीं पर अगर इसको हम बढ़ा दें यहां पर कहीं पर होगा 0 common 9 ठीक है इसको जब हम यहां पर इसको मिला देंगे यह दोस्तों एक state line का graph हो जाएगा ठीक है इस बहुपद का हमारा क्या होगा जीरोज होगा सुन्यक होगा clear है तो graph के लिए हमें यह समझना है आपको मोटी मोटा हम बता दें कि कोई भी graph दिया रहेगा ठीक ना आपको एक question भी मिलना है कि अगर कोई graph दिया रहेगा आपको graph नहीं ड्रॉप करना है इसका जब graph ड्रॉप किया गया यह देखा गया कि यह जो graph है इस तरह से जा रहा है तो कोई भी graph एक सेक्सिस को जितना बार कट करता है या असपर्स करता है उसके उतनी बहुपद हो जाते हैं ठीक है उसकी उतनी बहुपद नहीं सॉरी सुन्यक होते हैं तो अगर दियास द देखा जाती यह सजो graph है एक सेक्सिस को दstaw यगों पर दो जगों से cut करते हुआ ना फूपद हों इसके जो जन्यक होंगे i available यहां पर एक यह जो graph X axis को एक जगह पे asparse कर रहा है asparse करे या cut करे ठीक ना तब भी हमारा यहाँ पे एक जगह पे कर रहा है इसके एक बहुपद होगा एक सुन्यक होगा clear है तो graph जब भी आपको दिया रहा है तो आपको से यहाँ पे अगर ध्यांज देखा जाए यह जो है यह graph इस तर करना चाहिए को दोस्तों अगर आप अभी अभी चैनल से जुडए है सुर्भम क्लासे से जुड़े हैं तो आप वीडियो लाइक करना ना बुले मात्र आपको सी 3 सेटने लेकिन उसला लगताने के लिए यह बहुत बड़ी कीमत नहीं हम लोग मांगते हैं इससे अच्छा लगता है कि बच्चे उन बच्चों को पसंदा रहा है और हम लोग जो है लगतार जो है पूरे शाल जो है मेनत करेंगे आपके साथ और हम भी उम्मीद करते हैं कि आप हमारे शाथ उतने ह परतागिशा जो है लगे रहेंगे यहां पर जो है यह ग्राफ ऐसा है कि एक सिक्सिस को कहीं पर नहीं कट कर रहा है नहीं असपर कर रहा है इसके कोई भी सुन्यक नहीं होगा ठीक ना तो आपको एक एक साइज अगर यहां पर हम बात करें ज्यान दीजिए यह इस तरह से ग्राफ है यहां पर देखिए एक जगह हो गया यहां पर दो जगह हो गया तीन जगह हो गया इसका जो ग्राफ इस तरह से है कि यह जो है इसके तीन सुन्यक होंगे ठीक ना तीन जीरू जोंगे यह सारा चीज़ आपको करना है इस तरह से जो प्रशनावली 2.1 है अगर धि स्क्रिन सोट ले लिजे 2.1 का इसमें देखिए ये 6 कोशन है इसमें कुछ नहीं करना है देख के बस एक ही एक कोशन ही है हमारा उसके बाद जो है हमारा 2.1 खतम हो जाएगा किसी बहुपद PX के लिए Y is equal to PX का ग्राफ नीचे दिया हुआ है प्रते किसीती में PX के सुनिकों की शंख्या ग्याद किजिए यहाँ पे सुनिकों का शंख्या देखा जाए तो देखिए यह हमारा X max isicate यह हमारा जो बहुपद nggak ग्राफ है यह एक सेक्स पह कहीं पर भी कट कर नहीं रहा है तो इसके एक सुनिक नहीं होंगे यानि कि इसके एक भी सुनिक नहीं हुंगे यहाँ पर अगर देखा जाए कि यहाँ पे यहाँ पे और यहाँ पे यहाँ पे तीन जगों पर प्रतिश्यत कर रहा है तो इसके तीन सुनियक होंगे बाकी आप इसी तरह से हर कोश्चन का जबाब आप कर ले जाए ठीक है तो यह exercise जो है 2.1 खतम हो गया इसमें कुछ करना नहीं था ग्राप को देख के बताना था कि इसके कितनी सुनियक होंगे दोस्तर निस जो टॉपिक होगा कि किसी बहुपद के सुनियकों और गुणांकों में क्या सम्द होता है बहुत ही interesting टॉपिक एकदम कह सकते हैं कि अगर शरल सब्दों में कहें तो ललन टॉप टॉपिक है और यह जो है अगले शैप्टर में भी हमारा काम आयगा कि किसी बहुपद के सुनिकों और गुणांकों में जो कैसे निकाला जाएगा कि अगर कोई भवपत दिया है तो कैसे निकाला जाएगा कि उसके शुन्यक और उसमें जो गुडांक है यह सारी चीज़ें हम डिक्सेस करेंगे नेक्स लेक्षर में आज जो है आज कर शत्र आज कर शेशन बस इतना ही था एक तरह से कह सकते हैं कि बहुत ही अशान वे में हम लेके चलें किशी को भी अगर प्राब्लम होई है तो कमेंट करके आप बताइए कि हां सर आप तेज पढ़ा रहे हैं या चीज़ें नहीं करेंगे आपको परिशान होने के आप शेकता नहीं है तो आज के लिए बस इतना ही अगर आप चैनल पर फिर शाम एक बार कह रहे हैं कि अगर आप कुछ चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजे और बेल आइकन को भूल दबाना ना बोलें क्यों कि उ वीडियो हमारा पढ़ेगा तो आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा वीडियो लाइब भी चलता है और साथ में जब लाइफ खत्म हो जाता है तो यूटूब पर पढ़ जाता है ठीक है इसलिए कि जब लाइब बच्चे पढ़ते हैं तो उसी समय बहुत बच्चे अपने बाद आपका दिन सुभ हूँ